This is Mandar. आज मैं बताऊंगा कि bank nifty का बड़े टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है। मतलब क्या, मैं आपको बाय सेल के सिग्नल्स नहीं देने वाला हूँ, मैं आपको सिंपली price action पढ़ना सिखाऊंगा। मतलब क्या कि buyers और sellers में से सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कौन कर रहा है, मतलब क्या स्ट्रॉन्ग कौन है ज़्यादा। अगर यहाँ से sellers नीचे आए तो क्या पॉइंट देख के लोग नीचे आए, अभी यहाँ से वापस ये ऊपर जा रहा है तो क्या पॉइंट हो रहा है, मतलब मार्केट का सिनेरियो बताऊंगा ओवरऑल, ठीक है। सब सिंपल चीज़ समझो कि कैंडल में थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा है। देखो नए Beginners भी है, जो एडवांस भी लोग होते हैं उनको भी थोड़ा प्रॉब्लम होता है कभी-कभी ट्रेंड पहचानने को। सिंपली क्या करना है, इसको लाइन ग्राफ में स्विच कर देना है। लाइन ग्राफ से पता क्या चलता है कि एक अच्छा सिनेरियो पता चलता है कि मार्केट में ट्रेंड हो रहा क्या है। मतलब देखो मैं क्या देखता हूँ, जब भी एक वी रिकवरी आती है, जैसे देख सकते हो वी रिकवरी आ रही है कहाँ पर भी एक बॉटम बना के, फिर जब प्राइस उसको रिटेस्ट करता है और फिर वहाँ पर से ऊपर जाता है तो एक बहुत ही अच्छा रैली देता है। सिंपल चीज़ देखना कि वी रिकवरी आनी चाहिए, रिटेस्ट नहीं आ रहा है। देखो यहाँ पर रिटेस्ट नहीं आया, यहाँ पर वीक रिकवरी आई और यहाँ पर एक छोटा सा रिटेस्ट आया और देखो मोमेंटम, वी रिकवरी आई, यहाँ पर रिटेस्ट नहीं आया, यहाँ पर मार्केट ने रिटेस्ट करने का कोशिश किया पर ये नीचे आ गया, not a big deal. आपको क्या करना है, जब भी ये वी रिकवरी मुझे यहाँ दिख रही है, सिंपल चीज़ मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देखना मुझे यहाँ पर क्या दिख रहा है, एक सपोर्ट दिख रहा है और यहाँ से एक रेजिस्टेंस दिख रहा है। मतलब क्या, लोअर लोस बनते जा रहा है। देखो ये लो, ये लो, ये लो और ले लो, और मतलब क्या, और दूसरा आप दो पॉइंट देखोगे तो यहाँ पर से आप देखोगे ना तो देखो यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट मार्केट ने लिया। अभी हम इसको कैंडल्स में स्विच कर देते हैं। एक अच्छा सपोर्ट लिया मार्केट ने और एक ये बहुत ही अंदर, ये अंदर के रेंज में मार्केट अंदर है, ठीक है। मतलब आपको समझना क्या है, देखो यहाँ से प्राइस या प्राइस को टाइम स्पेंड हुआ, buyers ने ट्राई किया कि यहाँ से वापस मार्केट को ऊपर लेके जाए, पर sellers ने इसको सस्टेन नहीं करवाया, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर बहुत ही अच्छा मोमेंट देख रहे हो, मतलब एक वन साइड मोमेंटम आया था, इसलिए ये जोन है ना बहुत ही अच्छा सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। आप यहाँ से देख सकते हो बहुत ही अच्छा सपोर्ट हुआ और मार्केट ने इसको रिस्पेक्ट किया और ये ऊपर गया। फिर वापस sellers ने ट्राई किया, पर ये देख सकते हो एक ही दिन में जितना भी sellers ने किया था उसका फिफ्टी परसेंट buyers ने मोमेंटम ऊपर ला लिया है। अभी क्या होगा, जब भी यहाँ पर टाइम स्पेंड कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो सिंपली अगर वन डे का टाइम फ्रेम है, टाइम स्पेंड कर रहा है स्टॉक प्राइस, और जब ये ब्रेकआउट देगा इसका तो एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम आ सकता है। एक higher low, higher highs, higher highs बनते बनते ये मोमेंटम आएगा और ये, ये लेवल तक आप है ना वन डे के टाइम फ्रेम है, ठीक है, ऐसे लॉन्गर व्यू में आप देख सकते हो। सिंपल चीज़ है, क्यों? क्योंकि मुझे ये सपोर्ट पे बहुत ज़्यादा भरोसा है। मतलब क्यों? क्योंकि देखो ये सपोर्ट वहाँ से buyers ने ऊपर लाया और इसको रिटच करके प्राइस बहुत ही अच्छे ऊपर आया है। मतलब क्या, trade what you see not what you think. मुझे जो दिखता है उसको मैं ट्रेड करता हूँ, मैं सोचता हूँ उसको ट्रेड नहीं करता, आप समझ रहे हो ना।
तो सिंपल चीज़ अभी क्या करूँगा मैं वन आवर में देखूँगा कि छोटे टाइम फ्रेम में आप कैसे एंट्रीज बना सकते हो। वापस मैं एक देख सक, देख सकता हूँ कि यहाँ पर देख सकते हो एक अच्छी नीचे रैली आई, वापस बायर्स ऊपर आए, एक वापस नीचे आई, वापस buyers ने ऊपर लेके गए, वापस एक एग्रेसिव सेलिंग आई थी। यहाँ से मुझे लगा था अगर दो तीन दिन ये टाइम स्पेंड करके और फिर ये नीचे आता है तो forty three thousand, forty two thousand के रेंज बहुत ईजिली टेकआउट हो सकते हैं, पर नहीं हुआ। देखो आप सिंपल चीज़ देखो कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्केट कितना अच्छे से रिस्पेक्ट करता है। अब है ना बहुत सारे इंडिकेटर्स देखते हो कि यहाँ से सुपर ट्रेंड है, आर एस आई है, नहीं, इट इज़ बुलशिट. आप जब एक अच्छे प्राइस को समझने की कोशिश करोगे, प्राइस आपसे बात करेगा कि मुझे बाय करो क्योंकि मैं सपोर्ट के पास हूँ, मैं हायर राइज बना रहा हूँ, मुझे बाय करो। सो, अभी वापस आप देख सकते हो कि आप वापस आपको कोई को प्रॉब्लम हो रहा है, सिंपल लाइन ग्राफ करना है, देखना है क्या हो रहा है, टाइम स्पेंड कर रहा है या मार्केट वी रिकवरीज दे रहा है। देखो यहाँ पर दी, पर ये पूरी वी रिकवरी नहीं, हमें वी रिकवरी कैसी चाहिए, ऐसी रिकवरी चाहिए। देखो ये वी रिकवरी आई, फिर वापस प्राइस ऊपर गया, ये वापस एक टेक डाउन होया और वापस आया, मतलब क्या, ये डबल बॉटम बोल सकते हो, ठीक है। अब बहुत लोग बोलते हैं कि सर यहाँ पर भी डबल बॉटम कहाँ पर बना था, देख सकते हो यहाँ पर भी डबल बॉटम बनता है, या तो कहाँ पर भी मिड रेंज में बनता है, फिर यहाँ पर काम नहीं करता है। देखो डबल बॉटम है ना, उसका आंसर डबल बॉटम में ही है। मतलब क्या, जब बॉटम में बनेगा ना तभी वो बहुत अच्छे से काम करेगा, जब बीच के ट्रेंड में काम करेगा ना वो काम ही नहीं करने वाला, ना ही आपका ना कोई डबल टॉप काम करेगा, ना ही डबल बॉटम काम करेगा। टॉप पे बनेगा ना, देख सकते हो ये एक वीक रिकवरी आई, वहाँ के नीचे आया, वापस ही आया पर आया, ठीक है, और फिर नीचे गया। यहाँ पर देख सकते हो इतना ईजिली इसने ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दिया और एक एग्रेसिव सेलिंग आया। मतलब क्या, ये रेजिस्टेंस था और, और एक पॉइंट क्या है, ये डबल टॉप था। सिंपल चीज़ है। अभी ये जो पॉइंट है, यहाँ से एक एग्रेसिव मूवमेंट आई, वापस इसको टेस्ट किया। जब तक प्राइस रिटेस्ट नहीं होता तब तक आप कंफर्मेशन के लिए नहीं रुक सकते। अभी यहाँ पर इसको ऑलरेडी इसने रिटेस्ट किया, ठीक है, और अभी ये बहुत ही अच्छे रेंज पे ट्रेड कर रहा है। वापस क्या समझना है, यहाँ से एक रेंज बन रहा है, आप देख सकते हो, सिंपल चीज़, ये एक रेंज बन रही है और यहाँ से एक बॉटम तो बन गया है। कैंडल्स में आ जाते हैं, कैंडल्स में समझो क्या हो रहा है, सिंपल चीज़ हो रहा है। देखो कैंडल्स में बहुत लोगों को स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होगा, क्यों? क्योंकि देखो जो कैंडल्स होती है ना वो एक सिर्फ रेड और ग्रीन ही नहीं होती, वो मास साइकोलॉजी है। मतलब क्या कि buyers और sellers कहना क्या चाहते हैं। मैंने ग्रीन मैंने रेड कलर की भी हैमर देखी है और ग्रीन कलर के भी इन्वर्टेड हैमर देखी है, आप समझ रहे हो ना। मतलब क्या, जो कलर्स होते हैं ना वो ट्रिक करने के लिए बनाया है, ताकि अब है ना आपको लग रहा है कि यहाँ पर हैमर तो बनी है यार, बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, पर रेड हैमर होगी तो आप क्या बोलोगे, नहीं यार सेलर की हैमर होगी शायद से। नहीं, सिंपल प्राइस को समझो। अगर यहाँ हैमर बन रही है, मैं बाय करूँ क्यों नहीं करूँ, मैं इसके हाई पे बाय करूँगा, इसके स्विंग लो पे स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करूँगा, सिंपल चीज़ है। और अगर कोई को और प्रॉब्लम आ रहा है तो सिंपल चीज़ क्या करना है, लाइन ग्राफ में स्विच करके देखना है प्राइस को, price action बन रहा है, हम ट्रेड करेंगे। अभी क्या होगा मैं बताऊंगा। यहाँ पर देखो, अगर bank nifty इसको और टाइम स्पेंड करता है और ये एक ब्रेकआउट देता है, ये थर्सडे के आसपास, क्योंकि एक्सपायरीज होती है, तो एक छोटा सा स्विंग स्टॉप लॉस लगा के हम इसको ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले चीज़ क्या है, इसके टारगेट्स कहाँ तक आएंगे मैं बताता हूँ, ठीक है। वेट, मैं इसको निकाल देता हूँ पहले। देखो सबसे पहले टारगेट है ना ये होगा, फिर ये होगा, ठीक है। ये इजीली कितना है, 45,000 का लेवल तक का है, मतलब 500 पॉइंट्स का लेवल आएगा। वन साइड मोमेंटम 500 पॉइंट का आएगा। फिर यहाँ से आप नीचे, यहाँ से है ना आप देख सकते हो एक रेजिस्टेंस है, मेजर रेजिस्टेंस। वापस क्या करेगा प्राइस, यहाँ से प्राइस ऊपर गया समझो, ठीक है। वापस एक टाइम स्पेंड करेगा यहाँ पर, आप देख सकते हो यहाँ पर, और वापस अगर ये ब्रेकआउट दे रहा है तो ये अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। सिंपल चीज़ है। मैंने ये आगे का क्यों सोचा, क्योंकि मुझे पता ही है कि ये रेजिस्टेंस है, ये भी रेजिस्टेंस है, ये भी रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये एक सपोर्ट है, मतलब सेवरल रेजिस्टेंस है। मार्केट उसको पर्सपेक्टिव में कैसे निकालता है, कैसे, अगर देखो जब भी प्राइस टाइम स्पेंड कर रहा है, यहाँ पर रुक रहा है, यहाँ पर रुक रहा है और फिर एक ब्रेकआउट दे रहा है, तो वहाँ पर बहुत majority buyers, majority of the traders होते हैं वो ऐड हुए, समझ रहे हो ना। मेजोरिटी ऑफ इंस्टीट्यूशन ने पोजीशन बनाई है, पर ये नीचे आ गया, यहाँ पर ऊपर आ गया एग्रेसिवली। देखो ये मोमेंटम्स है ना सस्टेन ज़्यादा नहीं कर पाते, क्यों? क्योंकि देखो जब भी टाइम स्पेंड हो रहा है, आपको मैं एक लाइव चार्ट में दिखाता हूँ। टाइम स्पेंड हुआ, अच्छा एग्रेसिव सेलिंग आया, टाइम स्पेंड हुआ, एग्रेसिव सेलिंग आया। यहाँ पर देखो टाइम स्पेंड हुआ, अच्छा बाइंग आया। जब भी मार्केट को पेशेंटली टाइम स्पेंड करने दो, फिर एक अच्छा मूवमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। देखो मैं बहुत फास्ट बोलता होगा और आपको कोई कोई चीज़ समझ नहीं आएगी, I am sorry for it, पर अगर आपको ये व्यू मैंने जो समझाया अगर अच्छा लगा, so do let me in the comment. So I hope you like it the analysis. So thank you, have a good day.